दोस्तों, स्वागत है आप सभी का All Exam Guide Guru पर। मैं रंजीत पांडे आप सभी का welcome करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपके लिए प्रैक्टिस टेस्ट सेट पेपर लेकर आया हूं gk gs का। आप ये टेस्ट सेट पेपर लगाइए और चेक करिए कितनी तैयारी आपकी अच्छी है, क्योंकि ये प्रश्न प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन से निकालकर बनाए गए टेस्ट सेट पेपर से लिए गए हैं। दोस्तों, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं Unacademy पर जो 12 बजे दोपहर में पढ़ाने वाला हूं उस क्लास की लिंक है। 12 बजे मैं Unacademy पर करेक्ट पढ़ाना शुरू कर दूंगा और ये मेरी फ्री क्लास है Unacademy पर। आप मुझसे Unacademy पर फ्री पढ़ने के लिए जुड़ सकते हैं। करेक्ट 12 बजे क्लास शुरू हो जाएगी। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, लिंक पर क्लिक करके क्लास को एनरोल कर लीजिए और मेरी प्रोफाइल लिंक भी है तो मुझे फॉलो भी कर लीजिएगा, जिससे मेरी हर क्लास का नोटिफिकेशन आपको मिलने लगे। दोस्तों, अगर आपके मोबाइल में Unacademy की एप्लीकेशन नहीं है तो इसको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन एकदम फ्री है। जैसे ही आप एप्लीकेशन डाउनलोड करेंगे आपको वहां पर आपके नंबर को एंटर करके आपका एप्लीकेशन वेरीफाइड करना होगा, ओटीपी आएगा। एप्लीकेशन जब चालू हो जाएगी तो आपको मुझसे फ्री पढ़ने के लिए वहां पर एसएससी एग्ज़ाम सेलेक्ट करना होगा। मैं Unacademy पर एसएससी कैटेगरी में फ्री पढ़ाता हूं, इसीलिए आप एसएससी एग्ज़ाम सेलेक्ट करिएगा। जैसे ही आप एसएससी एग्जाम सेलेक्ट करेंगे आपसे वहां पर फ्री एनरोल कोड मांगा जाएगा और कोड में आपको डालना है AEGG। ये चार अक्षर का कोड जैसे ही आप एंटर करेंगे Unacademy की एप्लीकेशन आपकी अनलॉक हो जाएगी और फिर आप मेरी हर क्लास Unacademy पर भी देख सकेंगे। मैं Unacademy पर फ्री पढ़ाता हूं तो आप ज़रूर अपने दोस्तों को भी ये जानकारी दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, अब हम शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट पेपर। देखते हैं कितने क्वेश्चंस आप सॉल्व कर पाते हैं। जो भी पहली बार हमारे इस टेस्ट सेट पेपर को देख रहा है, हमारे Unacademy एप्लीकेशन पर ज़रूर रोज़ पढ़ने के लिए जुड़े और यूट्यूब को भी सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं प्रैक्टिस सेट पेपर। स्टार्ट करते हैं टेस्ट सेट पेपर। तो सबसे पहला प्रश्न ये रहा आपके सामने, क्वेश्चन नंबर वन क्या पूछा गया है आपसे? बैकबीट गो शब्द जो है किससे संबंधित है? तो बैकबीट गो शब्द जो है ये ब्लूटूथ से संबंधित है, राइट आंसर हो जाएगा। सागा 220 सुपर कंप्यूटर किस संस्थान द्वारा विकसित किया गया है? तो सासा टू सा, सागा 220 सुपर कंप्यूटर जो है ये विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र के द्वारा विकसित किया गया है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, एचटीएमएल का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो ऑप्शन नंबर ए प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। राइट आंसर है एचटीएमएल का फुल फॉर्म। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, एसएलवी का फुल फॉर्म क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, भारत में अब तक कितनी बार आपातकाल की घोषणा हो चुकी है? राइट आंसर क्या है? तो भारत में अब तक तीन बार आपातकाल की घोषणा हो चुकी है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, क्या पूछा गया है, भारत का उपराष्ट्रपति पद संविधान के किस अनुच्छेद से संबंधित है? तो भारत का उपराष्ट्रपति जो संविधान के अनुच्छेद तिरसठ के तहत संबंधित है। ऑप्शन नंबर सी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। श्रीमती प्रतिभा सिंह पाटिल भारत के प्रथम क्या हैं? राइट आंसर हो जाएगा तो श्रीमती प्रतिभा पाटिल जी भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति हैं। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं। लिफ्ट का आविष्कारक इनमें से कौन है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो लिफ्ट के आविष्कारक एलिसा ग्रेव ओटिस हैं। ऑप्शन नंबर बी प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। रडार का आविष्कार का श्रेय किसे जाता है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? तो रडार का आविष्कार का श्रेय ऑप्शन नंबर डी ब और स यानी कि ए एच टेलर और लियो सी यंग को जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से खेल क्षेत्र में श्रेष्ठ पुरस्कार कौन सा है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार, अब इसका नाम बदल दिया गया है। रा, राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार खेल के क्षेत्र में श्रेष्ठ पुरस्कार है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भीमा परियोजना का संबंध भारत के किस राज्य से है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो भीमा परियोजना भारत के राज्य महाराष्ट्र से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी परियोजना का संबंध कर्नाटक से है? सही उत्तर क्या हो जाएगा? तो शिव समुद्रम परियोजना का संबंध कर्नाटक से है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंबल नदी का संबंध किस राज्य से है? राइट आंसर क्या हो जाएगा? तो मध्य प्रदेश से निकलती है चंबल नदी। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। फरक्का परियोजना का संबंध किस नदी से है? राइट आंसर क्या है इस प्रश्न के लिए? तो फरक्का परियोजना जो है गंगा नदी पर बनाई गई परियोजना है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से गुजरात से संबंधित परियोजना कौन सी है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो गुजरात में माही परियोजना है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत की पहली रेल जो मुंबई से थाने तक चली थी अठारह सौ तिरपन में, उसने कितनी दूरी तय की थी? राइट आंसर क्या है? तो भारत की पहली ट्रेन जो मुंबई से थाने तक चली थी अठारह सौ तिरपन में, उसने लगभग चौंतीस किलोमीटर की दूरी तय की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, जवाहरलाल सुरंग राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या कितने पर स्थित है? तो जवाहरलाल सुरंग जो है ऑप्शन नंबर राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या एक ए पर स्थित है। राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस रेल मंडल का मुख्यालय हुबली में स्थित है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो रेल मंडल का मुख्यालय हुबली में है। ऑप्शन नंबर डी दक्षिण पश्चिम रेलवे प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। व्यापारिक जहाजरानी बेड़े की दृष्टि से भारत को विश्व का कौन सा स्थान प्राप्त है? तो व्यापारिक जहाजरानी बेड़े की दृष्टि से भारत में ऑप्शन नंबर सत्रहवां स्थान है भारत को प्राप्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अगला प्रश्न, दिल्ली मेट्रो रेल की स्वीकृति कब मिली थी? तो दिल्ली मेट्रो रेल को स्वीकृति जो है ऑप्शन नंबर उन्नीस सौ छियानवे में मिली थी। राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। प्रत्येक क्रिया के बराबर विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है, ये कौन सा नियम है? तो न्यूटन का ये तृतीय नियम है। राइट आंसर हो जाएगा।
पुस्तक the Steve Jobs the exclusive biography की लेखक कौन है या रचना किस लेखक की रचना है ये? तो राइट आंसर हो जाएगा वॉल्टर इसॉक्सन की रचना है ये, सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, मित्र मेला संस्था का संस्थापना का श्रेय किसे जाता है? तो मित्र मेला संस्था के संस्थापना का श्रेय वी डी सावरकर जी को जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बिग बैंग किससे संबंधित है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? तो बिग बैंग जो है ऑप्शन नंबर ब्रह्मांड की उत्पत्ति के सिद्धांत से संबंधित है। अगला क्वेश्चन, मंदाकिनी क्या है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो मंदाकिनी ऑप्शन नंबर बी आकाश गंगा का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, हरा ग्रह के नाम से कौन सा ग्रह जाना जाता है? राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? तो हरा ग्रह के नाम से ऑप्शन नंबर सी वरुण ग्रह जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, अगला प्रश्न, बैटरी किस काम के लिए प्रयोग में लाई जाती है? सही उत्तर क्या है प्रश्न के लिए? तो बैटरी जो है रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए प्रयोग में लाई जाती है। ऑप्शन नंबर डी प्रश्न के लिए सही उत्तर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लुई पाश्चर को किसका जनक माना जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो लुई पाश्चर जो है ये जनक माने जाते हैं ऑप्शन नंबर सी सूक्ष्म जैविकी के। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या पूछा गया है, प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक किसे माना जाता है? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो प्रतिरक्षा विज्ञान का जनक एडवर्ड जेनर जी को माना जाता है, सही उत्तर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं क्या पूछा गया है, हैजे के टीके की खोज किसने की थी? राइट आंसर क्या है प्रश्न के लिए? तो हैजे के टीके की खोज जो है ऑप्शन नंबर रॉबर्ट कोच ने की थी, सही उत्तर हो जाएगा। तो दोस्तों ये है आपका practice set paper. Practice test set paper में जो आपके लिए क्वेश्चंस कराए गए हैं ये इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इनको अच्छे तरीके से पढ़ लीजिएगा, अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करिएगा और साथ-साथ Unacademy पर जो 12 बजे होने वाली क्लास है, 12 बजे वाली क्लास में ज़रूर आ जाइएगा। आप अपने दोस्तों को भी ला सकते हैं, फ्री क्लास है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, लिंक पर क्लिक करके क्लास को एनरोल कर लीजिएगा, ठीक है। और जैसा मैंने बताया, अगर आपके पास एप्लीकेशन नहीं है तो एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। बहुत बहुत धन्यवाद।